The range of the function f(x is equal to sin inverse of log of minus x square plus 2x plus 3 to the base 2 is. तो सबसे पहले हम देखते हैं जो हमारा क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन है minus of x square plus two x plus three है ना? इसकी रेंज क्या होगी? तो हमें पता है ये है डाउनवर्ड पैराबोला तो इसकी रेंज होगी माइनस इनफाइनाइट से minus d by four a तो इसकी रेंज हो जाएगी माइनस इनफाइनाइट से minus d by four a अब minus d by four a क्या हो जाएगा ये? तो जाएगा डी क्या होता है? बी स्क्वायर माइनस फोर तो जाएगा b square is four minus four a c is four into three is twelve twelve into minus one is plus twelve तो अगर twelve upon two a which is sorry upon four a तो जाएगा फोर ये वैल्यू कितनी आ गई? Sixteen by four is minus four तो हमारे पास में जो रेंज आ रही है वो कहाँ से कहाँ आ रही है? माइनस इनफाइनाइट से माइनस ऑफ़ फोर तक ओके बट अब हमें एक इंपॉर्टेंट चीज़ पता होती है कि जो साइन इनवर्स है है ना? साइन इनवर्स एक्स उसमें x कहाँ से कहाँ तक हो सकता है? X हो सकता है only minus one to one तक ओके और एक और इंपॉर्टेंट बात, जो लॉग के अंदर का नंबर है, ये हमेशा क्या होता है? ग्रेटर देन ज़ीरो होता है, ठीक है? ये वैल्यू क्या होनी चाहिए? हमेशा ग्रेटर देन ज़ीरो होनी चाहिए। ओ, यहाँ पे मैंने एक मिस्टेक करी, हमारा जो ए है वो माइनस वन है तो यहाँ माइनस फोर आएगा तो हमारी जो रेंज होगी वो माइनस इनफाइनाइट से फोर तक हो जाएगी, ठीक है? तो अब हम क्या बात कर रहे थे कि जो लॉग का अंदर का नंबर है वो हमेशा पॉजिटिव होना चाहिए। तो हमें पता है ये पूरी वैल्यू अटेन कर सकता है माइनस इनफाइनाइट से फोर तक की, बट लॉग को डिफाइन होने के लिए कहाँ से कहाँ तक हो सकता है? ये हो सकता है ज़ीरो से फोर तक। तो पहली कंडीशन आ जाएगी हमारे पास में कि minus of x square plus two x plus four, इसकी वैल्यू कहाँ से कहाँ तक हो सकती है? देखो मैक्सिमम वैल्यू तो फोर हो सकती है, हमने देखा इंक्लूड है यहाँ पे लिमिट है ना, लेकिन मिनिमम वैल्यू क्या होनी चाहिए? ऑलवेज ग्रेटर देन ज़ीरो। तो अगर हम लॉग लें दोनों साइड में बेस टू पे, तो ज़ीरो के अप्रोच, मतलब जब अप्रोच करेंगे तो हमारा लॉग की वैल्यू क्या आती है? माइनस इनफाइनाइट। ये वैल्यू जाएगी always less than log of minus of x square plus two x plus four to the base two. और फोर के ऊपर अगर हम देखेंगे तो लॉग की वैल्यू कितनी आती है? ये आती है टू के इक्वल, तो वैल्यू हो जाएगी लेस देन और इक्वल टू टू, ठीक है। तो ये वैल्यू होनी चाहिए हमारे पास में लेस देन और इक्वल टू टू। बट हमें पता है ये साइन इनवर्स के अंदर है पूरी वैल्यू, तो मीन्स ये पूरी वैल्यू क्या हो सकती है? केवल जीरो से वन तक ही हो सकती है, ठीक है। तो अगर ये पूरी वैल्यू जीरो से वन तक हो सकती है, ये पूरी वैल्यू जीरो से वन तक होनी चाहिए बस। लेकिन हमारा अगर हम एक्सप्रेशन देखेंगे तो हमारी वैल्यू क्या है? ये माइनस इनफाइनाइट से टू तक हो सकती है, बट हमारी वैल्यू होनी कहाँ से कहाँ तक चाहिए? ओनली माइनस वन से लेकर के वन के बीच में होनी चाहिए। तो अगर इस एक्सप्रेशन की वैल्यू माइनस इनफाइनाइट से टू तक हो सकती है तो माइनस वन से वन तक की तो सारी वैल्यूज अटेन करेगा ही करेगा। तो इट मीन्स जो हमारे साइन इनवर्स के अंदर का फंक्शन है ये माइनस वन से वन तक की सारी वैल्यूज अटेन करेगा। और अगर ये ऐसा करेगा तो हम क्लियरली बोल सकते हैं पूरा एक्सप्रेशन है ना, कि ये पूरा एक्सप्रेशन क्या होगा?
की रेंज कहाँ से कहाँ तक हो जाएगी? माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू तक। तो हमारा जो साइन इनवर्स फ़ंक्शन है, उसकी रेंज कहाँ से कहाँ तक आ गई? माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू तक। क्योंकि जो ये हमारा जो इसकी रेंज आती है, उसमें माइनस वन से वन तक का पूरा एक्सप्रेशन आता है। तो हमारी रेंज आ गई माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू। हाँ अगर डोमेन बोला जाता तो डोमेन के लिए हमें सारी कंडीशन फुलफिल करनी होती, बट हमसे रेंज पूछा है तो उसके लिए हमें पता चल गया कि वो इसमें आ रही है तो हमारा आंसर क्या हो गया? Option A.